थोड़ा सा ऑडियो में इशू आया था।
अनुज, ये जो प्रेशर आ रहा है under the leadership of HDFC bank, इस बार अगर किसी ने बेयर ग्रिप ली है hdfc bank पर बहुत स्ट्रांग, अब अगर ये निफ्टी बैंक इस तरीके से कोलैप्स हो रहा है, पाँच पाँच मिनट के अंतराल में क्रिटिकल लेवल्स ब्रीच कर रहा है, इसका मैसेज क्या है और कहां तक का डाउनसाइड फॉर the time में खुला है बैंक निफ्टी में?
बिल्कुल वीरू, देखिए hdfc bank अब वो लेवल्स हमको डिस्कस करने पड़ेंगे। आपको याद होगा एक महीने पहले जब हम वो वीकली चार्ट्स की बात कर रहे थे तो हमने कहा था कि वो लेवल्स एक बार के लिए तो डिस्कस ना करें तो बेटर है, लेकिन अगर आप अपने चार्ट्स को वीकली चार्ट्स में कन्वर्ट करें hdfc bank में, तो जो 200 वीक मूविंग एवरेज है वो करीब करीब 1420 के आसपास है। अब ये जो पिछले हफ्ते शुरू हुआ ना, जो डिलीवरी बेस्ड सेलिंग शुरू हुई थी, ट्यूसडे को छुट्टी थी वेडनेसडे से, और तीन दिन में करीब करीब 12,000 करोड़ की डिलीवरी बेस्ड सेलिंग हुई थी। उसके बाद दो दिन थोड़ा सा स्टॉक ने रेजिलियंस दिखाई, लेकिन आज फिर उसने वो जो दो दिन गेन किया था वो पूरा का पूरा वापस लूज आउट कर दिया। और इसमें एक और चीज़ देखिए आप वीरू कि ये अब धीरे धीरे 52 वीक लो की तरफ भी जा रहा है। उसका रीज़न क्या होगा, पुराना 52 वीक लो सितंबर एंड में था, पिछले साल के सितंबर एंड में, वहां से स्टॉक में थोड़ी रैली आई थी। तो अब इसका 52 वीक लो जो एग्जिस्टिंग है वो भी थोड़ा हायर आएगा। तो ये एक स्टॉक एक पॉसिबल है कि एक बार के लिए 52 वीक लो लगा दे। इसमें ट्रेडर्स दूर रहें इससे, ट्रेडर्स मतलब बाय साइड से ट्रेडर्स को क्लियरली रिस्पेक्ट करें स्क्रीन के लिए, स्क्रीन को। लेकिन अगर आप इन्वेस्टर हैं तो मैं बार बार वही चीज़ रिपीट कर रहा हूँ, हिस्ट्री को जाकर पढ़ें कि हर बार hdfc bank ने जब इस तरीके का करेक्शन दिया है वो नॉर्मल एक बाइंग अपॉर्चुनिटी रही है। अब इस बार चीज़ें अलग होंगी या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन मैं तो मार्केट में हमेशा मानता हूँ कि नॉर्मली चीज़ें रिपीट होती हैं। मेरा ये मानना है कि ये चीज़ इस बार भी रिपीट होगी, लेकिन नियर टर्म में तो पेन है hdfc bank में, और अगर hdfc bank में पेन है तो ऑब्वियसली निफ्टी और निफ्टी बैंक दोनों में पेन है।
जैम और hdfc bank मात्र कुछ क्षणों में, मतलब एक कंफर्ट जोन था 1520 30 सुबह मॉर्निंग लो था, एकाएक 1526 से लेकर 1518 तक का स्विंग, डाउन स्विंग इसमें आया। बैंक निफ्टी डे लो।